तो दोस्तों, सर्दियों में चाय तो हम अक्सर बनाते रहते हैं, पर आज बनाएंगे सर्दियों की स्पेशल मसाला चाय। ये चाय सेहत के लिए बहुत ही अच्छी है और सर्दी, जुकाम, खांसी सारी चीजों में ये चाय बहुत फायदेमंद है। मेरी ये रेसिपी जरूर ट्राई करिएगा इन सर्दियों में। namaskar doston, mamtakirasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ मसाला चाय। मेरी ये चाय की रेसिपी आपको जरा सी भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को subscribe कीजिएगा। BEL icon जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी हम कोई नई रेसिपी upload करें उसकी notification आपके पास पहुंचे और आप मेरी रेसिपी देख पाएं। तो चलिए देर किस बात की, इस चाय की रेसिपी को शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कुछ मसाले लिए हैं चाय के लिए। तो यहाँ पे तुलसी पत्ता लिया है मैंने, जो सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है, चाय में बहुत अच्छा टेस्ट देता है। और ये ले लिया है मैंने अदरक, जो शरीर को गर्म रखती है और बहुत ही अच्छी गले के लिए होती है। यहाँ पे मैंने बड़ी इलायची ली है, काली वाली, और ये मैंने छोटी इलायची ली है। थोड़ी सी मैंने काली मिर्च और लौंग ले ली है। और यहाँ पे मैंने लिया है दालचीनी स्टिक और ये तेज पत्ता। ये देखिए, तो ये सारे मसाले जब चाय में डलते हैं ना तो चाय की खुशबू बहुत ही अच्छी होती है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने रखा है चाय का बर्तन और इसमें डालेंगे सबसे पहले हम दो चम्मच चीनी। तो मैं यहाँ पे तीन कप चाय बनाने वाली हूँ, दो चम्मच चीनी का यूज कर रही हूँ। आप मीठा ज्यादा पसंद करते हैं तो तीन चम्मच चीनी का भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पे दो चम्मच चीनी डालने के बाद बड़े चम्मच से एक चम्मच मैंने डाली है चाय पत्ती। चाय पत्ती आप जो भी यूज करते होंगे उसे डाल लीजिएगा, पर green tea मत डालिएगा। अब देखिए सारी चीजों को हम इस तरीके से मिलाते रहेंगे। गैस की फ्लेम को मैंने ऑन कर लिया है और स्लो फ्लेम पे ही हम इसी तरीके से इसे चलाते रहेंगे, क्योंकि आज हम बिल्कुल अलग तरह की चाय बनाने जा रहे हैं। तो इसका जो टेस्ट है ना बिल्कुल अलग होता है और बहुत ही लाजवाब लगता है। तो ये देखिए इस तरीके से हम मिलाते जाएंगे तो जो चीनी है ना धीरे-धीरे मेल्ट होती जाएगी और चाय पत्ती के साथ बहुत अच्छा इसका स्वाद होता जाएगा। तो ये देखिए, पर यहाँ पे इस बात का ध्यान रखिएगा कि गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पे रखिएगा, नहीं तो ये चीनी और चाय पत्ती दोनों जल जाएगी और चाय का टेस्ट कड़वा हो जाएगा। तो ये देखिए अब हमारी जो चीनी है ना मेल्ट हो चुकी है। तो शुगर के मेल्ट होते ही हम इसमें डालेंगे दूध। ये देखिए, तो यहाँ पे मैं डाल दूंगी तीन कप दूध। तो ये देखिए पहला कप हमने डाल दिया है दूध का। मैं यहाँ पे पानी का यूज नहीं कर रही हूँ, आप चाहें तो दो कप दूध और एक कप पानी डाल सकते हैं, पर मैं यहाँ पे तीन कप दूध ही यूज कर रही हूँ। इसे डालने के बाद अच्छे से इसे चला लेंगे ताकि जो भी चीनी वगैरह है वो सारी आपस में घुल मिल जाए। ये देखिए बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इस चाय का, आप एक बार जरूर इसे बना के देखिएगा। चाय तो हम कई तरह की बनाते हैं, tandoori chai, masala chai, ग्रीन चाय, मतलब हर तरह की चाय बना के हम पीते हैं, पर इस चाय को भी एक बार जरूर ट्राई करिएगा। जब तक हमारे चाय में उबाल आता है तो मसालों को इमाम दस्ते में डाल के कूट लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने काली मिर्च और लौंग डाल दी है। इसके बाद डाल देंगे छोटी वाली इलायची और अब डालेंगे बड़ी इलायची।
इसके बाद बाकी के मसाले जो हैं वो डाल लेते हैं। तो दालचीनी स्टिक भी मैं यहीं पे डाल देती हूँ। अभी मैं अदरक वगैरह नहीं डाल रही हूँ, पहले इन मसालों को अच्छे से कूट लेंगे। तो ये देखिए, जब आप मसालों को ताज़ा कूट के चाय में डालते हैं ना तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, बहुत अच्छी खुशबू आती है उन मसालों की। अब हम अदरक डाल दे रहे हैं और अदरक को भी इन मसालों के साथ अच्छे से कूट ले रहे हैं। जब हम इन मसालों को कूटते हैं तो आप अदरक साथ में मत लीजिएगा, नहीं तो ये मसाले अच्छे से कूट नहीं पाएंगे। बाद में अदरक लीजिएगा और उसे इस तरीके से कूट लीजिएगा। अब हमारा मसाला एकदम तैयार है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है मसालों की। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो उससे पहले देखिए, यहाँ पे मैंने जो तुलसी पत्ता और ये तेज पत्ता लिया था उसे नहीं कूटा है, उसे साबुत ही डालेंगे, उसका टेस्ट साबुत ही डालने पे अच्छा आता है। तो ये सबसे पहले देखिए हमने चाय में डाल दिया है कूटा हुआ मसाला और चाय देखिए कितने अच्छे से बॉयल हो रही है और इसका कलर भी बहुत प्यारा आया है। मसाला डालने के बाद हम अच्छे से चला लेंगे इसे और अच्छे से इसे बॉयल करेंगे, दो तीन बॉयल इसमें आने देंगे। ये देखिए, अब हम डाल देंगे तेज पत्ता और तुलसी पत्ता जो हमने पहले से रखा हुआ है उसे डाल देते हैं और उसे डालने के बाद भी हम इसे थोड़ी देर तक बॉयल करेंगे। ये देखिए, इसे डाल देते हैं और अब इसे अच्छे से बॉयल करके गैस की फ्लेम को बंद कर लेंगे। आप देख पा रहे होंगे चाय का कलर तो लाजवाब दिख रहा है और चाय पीने में जितनी टेस्टी है सेहत के लिए भी उतनी ही अच्छी है। तो अब सर्दियों में इस चाय की रेसिपी को जरूर ट्राई करिएगा, सबको बहुत पसंद आएगी। अब मैं करती हूँ गैस की फ्लेम को बंद और चाय को गर्मा गर्म कर लेते हैं सर्व। ये देखिए, मैंने यहाँ पे गैस की फ्लेम बंद कर ली है और अब हम चाय को छान लेते हैं। तो इस तरह की मसाला चाय जब आप बनाएंगे ना तो पड़ोसी भी खुशबू सूंघ के घर आएंगे। बहुत ही टेस्टी बनती है ये चाय। ये देखिए, मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा और आपने इस चाय को कैसे बनाया वो भी बताइएगा। आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।